CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम Class 10 History का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है the rise of nationalism in Europe, उसकी जो figures है उसको थोड़ा समझेंगे। यहाँ से क्या पूछा जा सकता है, बहुत ज़्यादा डिटेल में यहाँ से देखो क्वेश्चन नहीं आएगा, मेन मेन आएगा, तो चलिए उसी को हम देख लेते हैं। पहली फिगर जो बनी है इसका टाइटल है, मतलब ये तो पूरी फोर प्रिंट की सीरीज़ थी जिसको फ्रेडरिक सोरियो ने बनाया था, तो ये नाम इंपॉर्टेंट है। उस सीरीज़ का जो टाइटल था वो था the dream of the world wide democratic and social republic. और ये जो इमेज आप देख रहे हो, यानी ये जो पेंटिंग है वो उसका नाम है द पैक्ट बिटवीन नेशंस। तो ये पूरा आप याद रखना, dream of world wide democratic and social republic, the pact between nation, किसने बनाया था? फ्रेडरिक सोरियो ने। बाकी इससे रिलेटेड जो डिटेल है वो थ्योरी पार्ट में हमने देख लिया था। सेकंड फिगर देख लेते हैं, ये क्या है? Cover of German almanac. Almanac क्या होता है? एक तरह का कैलेंडर होता है, जंतरी जिसे कहते हैं, उसी का ये कवर है। किसने डिज़ाइन किया था? एंड्रीस रेबमैन ने, ठीक है, ये नाम है। अगर पूछा जाएगा तो ये पूछ लिया जाएगा ये किस चीज़ की इमेज है, तो जर्मन एल्मेनैक की है। किसने डिज़ाइन किया था? एंड्रीज रेबमैन ने। अब इस एल्मेनैक के अंदर क्या शो किया गया है, तो पहले वाली इमेज अगर आप देखोगे तो यहाँ जो इमेज बनी है वो फ्रेंच बैस्टाइल की इमेज है। इसके बारे में आपने क्लास नाइन्थ पढ़ा होगा, आम लोगों ने इस पर हमला कर दिया था। और दूसरी जो इमेज है वो किसकी है? ये भी एक किले की ही इमेज है, फोर्ट्रेस है, meant for the representation of bastion of despotic rule in the German province of Kassel. Germany के एक शहर था, कैसल उसका नाम था, वहाँ पर डिस्पोटिक रूल यानी जो तानाशाही चल रही थी उसके अड्डे को शो किया गया है। बैस्टन मतलब गढ़ होता है, अड्डा होता है, तो यानी यहाँ से डिस्पोटिक रूल चल रहा था, तानाशाही चल रही थी। तो पहला वाला फ्रेंच बैस्टाइल है और दूसरा वाला याद रखना कि जर्मनी का एक फोर्ट्रेस है जो डिस्पोटिक रूल को शो कर रहा है। वैसे मेन यही है कि ये क्या है, जर्मन एल्मेनैक है, किसने प्रिपेयर किया है? एंड्रिस रेबमैन ने। थर्ड वाली जो फिगर है वो Europe after Congress of Vienna, Vienna जो ट्रीटी हुई थी 1815 में, उसके बाद का ये मैप है। फोर्थ फिगर की बात करें तो यहाँ पर क्या शो किया गया है, planting of the tree of liberty. तो बस इसमें इतना ही इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर ट्री ऑफ लिबर्टी को प्लांट किया जा रहा है। किसने बनाया था? जर्मन पेंटर थे कार्ल कैस्पर ने। फिगर फाइव की बात कर ले तो यहाँ पर आपको कोरियर ऑफ राइनलैंड, राइनलैंड जर्मनी का एक हिस्सा है, वहाँ के कोरियर वाला सिस्टम आपको दिखाया गया है, कोरियर सर्विस को शो किया गया है, जिसके अंदर ये जो इमेज है ये नेपोलियन की है, जो जिसको एक पोस्टमैन की तरह दिखाया गया है और वो वापस फ्रांस की तरफ जा रहा है जब वो बैटल ऑफ लिप्जिग हार जाता है 1813 के अंदर। अब इसके बैग से देख सकते हो कुछ लेटर्स गिर रहे हैं, तो ये पूछा जा सकता है कि इन लेटर्स पे क्या लिखा हुआ है, तो उस पर उन टेरिटरीज के नाम लिखे हुए हैं जो कि फ्रांस ने खो दिए, यानी नेपोलियन ने खो दिए इस वॉर में हारने के बाद। बाकी फिगर सिक्स की बात कर लें तो ये क्लब ऑफ थिंकर्स है, ठीक है। फिगर सेवन में आपको गिज़ेपी मैज़नी को दिखाया गया है जब वो यंग यूरोप को फॉर्म कर रहे थे बर्न के अंदर, ठीक है। तो गिज़ेपी मैज़नी की इमेज है बेसिकली ये।
फिगर एट की बात कर लें तो ये मैसेकर ऑफ कियोस है। इस पेंटिंग को बनाने वाला कौन था? फ्रेंच पेंटर डेलाक्रोइक्स। इसके अंदर दिखाया गया है कि किस तरह से तुर्क लोगों ने बीस हज़ार ग्रीक्स को मार डाला था। एक आइलैंड था कियोस का वहाँ पर। फिगर नाइन में जो इमेज शो की गई है वो पीजेंट्स अपराइजिंग 1848 की शो की गई है। फिगर टेन की बात कर लें तो ये फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट की इमेज है, यानी यहाँ पर पार्लियामेंट पूरी चल रही है और जिस बिल्डिंग के अंदर ये चल रही है उस बिल्डिंग कौन सी है? ये एक चर्च है, सेंट पॉल चर्च। तो आपको इमेज देकर पूछ लेगा तो ऑप्शन होगा फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, तो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट आपको चूज़ करना है। अगर वो नहीं है, सेंट पॉल चर्च शो कर रहा है तो फिर वो लगा देना है। और अगर दोनों ऑप्शन में है फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट और सेंट पॉल, तो आपको फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट ही शो करना है, क्योंकि यहाँ पर चर्च को दिखाने का कोई मकसद नहीं है, मेन पार्लियामेंट शो करना है। फिगर इलेवन की बात कर लें तो इसके अंदर शो किया गया है जो कैसर विलियम फर्स्ट को एम्परर बनाया गया था जर्मनी का, तो उसी की पूरी सेरेमनी है। और ये इमेज हॉल ऑफ मिरर्स की है जो कि पैलेस ऑफ वर्सलीज के अंदर है। इसे बनाया किसने था? Anton von Werner. देखो बहुत ज़्यादा डिटेल इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रख लोगे कि किस चीज़ की इमेज है तो वही काफ़ी है। मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा डिटेल में किसने बनाया और ये सब इतना नहीं पूछेगा। मेन इसका टाइटल ही है कि किस चीज़ की इमेज है, हॉल ऑफ मिरर्स या पैलेस ऑफ वर्सलीज। ये इमेज आपको यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी शो कर रहा है। फिगर थर्टीन के अंदर आपको ओटो वॉन बिस्मार्क को शो किया गया है। ये इमेज आपको इटली की शो की गई है जब उसका यूनिफिकेशन नहीं हुआ था, सात हिस्सों में बटा हुआ था, और ये यूनिफिकेशन के बाद की इमेज है। ये इमेज तो मैंने बॉक्स में आपको कराई थी, गिज़ेप्पे गैरिबल्दी की ये शो किया गया है ये वाली इमेज। और ये जो खड़े हैं, जो इटली वाला जूता अपने पैर में पहन रहे हैं, ये किंग विक्टर इमैनुअल सेकेंड है। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जो फिगर सिक्सटीन है ये किसकी है? मैरियन की है, जो कि फ्रेंच नेशन की एलोगरी है। ठीक है, ये इमेज ऐसे आ सकती है तो आप बताना कि ये मैरियन है और ये कहाँ की एलोगरी है? फ्रेंच नेशन की। और ये दूसरी वाली इमेज, इसको तो आपके सैम्पल पेपर में पूछा गया था, ये जर्मेनिया की इमेज है जो जर्मन नेशन की एलोगरी है। फिगर 18 के अंदर भी जर्मेनिया को दिखाया गया है, फॉलन जर्मेनिया, यानी जर्मेनिया गिर गई है। फिगर 19 भी आपको यहाँ जर्मेनिया को दिखाया गया है जो कि गार्ड कर रही है राइन को, वही जर्मनी का जो शहर था ना राइनलैंड, उसी की बात हो रही है। ये फिगर आपको ब्रिटिश एम्पायर शो कर रहा है। ठीक है, मेन यही है कि ये किस चीज़ की इमेज है, ब्रिटिश एम्पायर का जो मैप है वो शो किया गया है इसके अंदर। वैसे भी देख सकते हो सारी डॉट आपको यहाँ ब्रिटिश से आके कनेक्ट होती हुई दिखेंगी, यहाँ से लाइन निकल रही, यहाँ से, यहाँ से, इधर से होते हुए इंडिया की तरफ जा रही है, यहाँ से, तो मेन सेंटर पे कौन है? ब्रिटिश। तो यही था इस फिगर में, मेन यही है कि उस फिगर का टाइटल क्या है। बहुत ज़्यादा पूछा तो किसने बनाया है, वैसे मुझे नहीं लगता बनाया किसने है ये पूछा जाएगा, मेन टाइटल ही पूछा जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, थैंक यू.